मौर्य जी bjp में रहते, मंत्री बने रहते, बढ़िया ठाट बाट से रहते, राजा बनकर कहाँ समाजवादियों के संघर्ष में शामिल हो गए? आप अपने आप को नेवला क्यों कहते हैं मौर्य जी? अच्छे भले तो है, इतने स्मार्ट लगते हैं, डैशिंग एकदम हीरो टाइप है। क्या वाकई में keshav prasad maurya को स्टूल पर बिठाया जाता था? संघमित्रा जी ऐसा कहते नहीं है कि पापा ये ढोल गवार वाली बात अब खत्म कर दो, bjp में मेरी पॉलिटिक्स डिस्टर्ब हो रही है। ओपी राजभर आपको दगा हुआ कारतूस कहते हैं।
सब बोले तो बोलबे करे, चलनियो बोले जकरे बहत्तर छेद।
आप ही की पार्टी में ढोल गवार शूद्र पशु नारी इस बात पर कई धड़े बन गए हैं। क्या आपको लगता है कि आपकी तपस्या में, ओ सॉरी, तैयारियों में कोई कमी रह गई थी? bjp में स्वामी प्रसाद मौर्य जी की फेवरेट महिला नेता कौन है?
हेमा मालिनी की।
को अगर सपा का राष्ट्रीय अध्यक्ष बना दिया जाए मौर्य जी, तो आप एक बदलाव क्या करेंगे पार्टी में? आपको फोन आ जाए दिल्ली से कि स्वामी प्रसाद मौर्य जी आपको उत्तर प्रदेश का मुख्यमंत्री बनाया जा रहा है जी, तो क्या सपा छोड़कर bjp से मुख्यमंत्री बनेंगे यूपी के? नेता लोग राजनीति में आने के बाद झूठ बोलना, मुकरना, ये सब क्यों करते? तो तीनों में से बेस्ट मुख्यमंत्री कौन? mayawati जी, अखिलेश यादव जी या योगी आदित्यनाथ जी?
अब इसका तो
स्वामी प्रसाद मौर्य जी के लिए टेन ऑन टेन कौन? ईडी, ईडी से डर तो नहीं लगता स्वामी प्रसाद मौर्य जी?
नहीं कर सकते।
स्वामी प्रसाद मौर्य
और संविधान सम, सम, संविधान का कसम खा करके संविधान के नियमों को उल्लंघन,
फटाफट फटाफट देना है। स्वामी प्रसाद मौर्य,
गरीबों के लिए सदैव संघर्ष करने वाले,
pragya mishra,
एक अच्छी पत्रकार जिसके टैलेंट की लोग दुहाई देते हैं।
बहुत बहुत शुक्रिया। योगी आदित्यनाथ,
स्पिरिट टीम,
शब्द नहीं मिल रहे। चलिए शुरू करते हैं। तो कुर्सी की पेटी बांध लिए, हुँ? चलते शुरू करते हैं।
ओके,
Ramcharitmanas की लाइनों पर सवाल उठाने वाले, तुलसीदास से भी ज्यादा फेमस हो जाने वाले, पांच बार के विधायक, mayawati और योगी आदित्यनाथ की सरकार में मंत्री रह चुके और अखिलेश यादव की आंखों के तारे स्वामी प्रसाद मौर्य से बात होगी और ऐसे ऐसे सवाल पूछे जाएंगे जो आज तक किसी ने पूछने की हिम्मत नहीं की। आइए मेरे साथ। क्या हाल बा मौर्य जी?
सब ठीक बानी?
सब ठीक बानी।
<laughs> सब ठीक है।
मौर्य जी bjp में रहते, मंत्री बने रहते, बढ़िया ठाट बाट से रहते, राजा बनकर कहाँ समाजवादियों के संघर्ष में शामिल हो गए?
देखिए,
आइए। हम्म
मैं इतनी बार कैबिनेट में मंत्री रह चुका हूँ
जी।
कि मकसद हमारा अब मंत्री बना रहना नहीं।
ढोल गवार शूद्र पशु नारी लिखने वाले तुलसीदास जी से भी ज्यादा फेमस हो गए आप। ये प्रसिद्धि कैसी लग रही है स्वामी प्रसाद मौर्य जी?
अब देखिए, हमने तो इस देश की महिलाओं, आदिवासियों, दलितों और पिछड़ों के सम्मान की बात उठाई।
हम्म हम्म
स्वाभाविक रूप से जिन लोगों ने इस देश की महिलाओं, आदिवासियों, दलितों और पिछड़ों को
जी।
नीच कहा, अधम कहा, अपमानित किया, प्रताड़ित करने की बात की, उनको ये बात बड़ी नागवार गुजरी। शायद उनको ये नहीं मालूम कि इस देश की महिलाएं, आदिवासी, दलित, पिछड़े भी सभी हिंदू समाज के ही लोग हैं, हिंदू धर्मावलंबी ही हैं, जिनकी आबादी देश में सत्तानवे फीसदी है। तो हमने तो सत्तानवे फीसदी लोगों की सम्मान की बात की और ये अपील किया कि धर्म की आड़ में हम देश की महिलाओं, आदिवासियों, दलितों और पिछड़ों को अपमानित, प्रताड़ित या नीच अधम कहने की बात नहीं कर सकते हैं।
मौर्य जी, मौर्य क्षत्रिय समाज से आते हैं। आपने महिलाओं के समाज के लिए, महिलाओं के कल्याण के लिए, उनके सम्मान के लिए आवाज़ उठाई, लेकिन महंत राजू दास ने हाथ उठाया, इस पर क्या कहेंगे आप?
देखिए, कुल मिलाकर के
हम्म
जो लोग
हम्म
इस देश की महिलाओं, आदिवासियों, दलितों और पिछड़ों को
जी।
शोषण का शिकार बनाया, धर्म के नाम पर गुलाम बनाया, जाति सूचक शब्दों का प्रयोग करके नीच और अधम कहा, महिलाओं को और शूद्रों को प्रताड़ित करने का पात्र बताया, यहाँ तक कि शूद्र समाज को कितना भी ज्ञानी, विद्वान, महाविद्वान क्यों न हो, उसको सम्मान न देने की बात की, तो स्वाभाविक रूप से आज हमारा देश एक स्वतंत्र राष्ट्र है, संप्रभु राष्ट्र है, हमारा भारतीय संविधान है जिसके अनुच्छेद पंद्रह के अंतर्गत सबको समता का अधिकार मिला हुआ है और स्पष्ट व्याख्या इस बात की की गई है कि धर्म, जाति, लिंग और जन्म स्थान के आधार पर हम किसी के साथ कोई भेदभाव नहीं कर सकते हैं।
हम्म अच्छा, आप समाजवादी पार्टी में हैं, आपकी बेटी संघमित्रा मौर्य bjp से सांसद हैं, घर में कभी आइडियोलॉजिकल टकराव नहीं होता है कि आप आप bjp को कोस रहे हो, वो सपा को कोस रही हो, ऐसा कुछ?
तो घर में तो स्वाभाविक रूप से पिता पुत्र, पिता पुत्री, पिता पौत्र, पिता और, और नाना नाती या पत पत्नी या बहुएं, ये सब एक घरेलू माहौल में रहते हैं।
हम्म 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 जी।
हम घर में राजनीति नहीं करते हैं।
हम्म अच्छा, लेकिन फिर भी कभी बातों बातों में संघमित्रा जी ऐसा कहते नहीं है कि पापा ये ढोल गवार वाली बात अब खत्म कर दो, bjp में मेरी पॉलिटिक्स डिस्टर्ब हो रही है?
नहीं, कोई भी समझदार व्यक्ति, यहाँ तक कि भाजपा में एक नहीं लाखों ऐसे लोग हैं जो हमारे मत के साथ खड़े हैं।
हम्म हम्म आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत ने भी कहा कि जाति पंडितों ने बनाई है, ना कि भगवान ने।
स्वाभाविक रूप से अगर कहीं भगवान की कल्पना है
हम्म हम्म आइए सर।
तो उसने तो जीव जंतु बनाए, इंसान बनाए,
हम्म
लेकिन यहाँ पर किसी प्रकार का ग्रंथ हो, साहित्य हो, काव्य हो, या वेद पुराण हो, या मनुस्मृति हो, या अन्य स्मृतियाँ हों, या अन्य कोई पुराण हो, ये सब मानव ने बनाए और उसका खुलासा आरएसएस प्रमुख श्री मोहन भागवत जी ने कर ही दिया।
हम्म। आपको क्या लगता है मौर्य जी कि ढोल गंवार शूद्र पशु नारी वाली ये सियासत आपकी पार्टी यानी समाजवादी पार्टी के लिए नुकसान रहेगा या ज्यादा फायदा रहेगा, क्या रहेगा?
देखिए, राष्ट्रहित में अगर हमने पूरे देश की महिलाओं के सम्मान की आवाज़ बुलंद की, आदिवासियों, दलितों और पिछड़ों को
जी। जी। हम्म।
सम्मान दिलाने की बात की, नीच, अधम, प्रताड़ित, अपमानित करने से रोकने की बात की, तो स्वाभाविक रूप से ये पूरा का पूरा समाज आज अपने सम्मान और स्वाभिमान के लिए चल पड़ा है और हमारे साथ खड़ा दिखाई पड़ रहा है।
हम्म। लेकिन आ, आपको नहीं लगता कि आप ही की पार्टी में ढोल गंवार शूद्र पशु नारी इस बात पर कई धड़े बन गए हैं? क्या आपको लगता है कि आपकी तपस्या में, ओ सॉरी, तैयारियों में कोई कमी रह गई थी?
हमारी तैयारी पूर्व से कोई सुनियोजित नहीं थी, एक चीज।
हम्म।
दूसरी चीज,
हम्म। हम्म।
कौन खुश होगा कौन नाराज होगा इसलिए भी नहीं थी।
हम्म। हम्म। आप कह रहे नियोजित नहीं थी, लेकिन इतने सालों से आप पांच बार विधायक रहे, मंत्री भी रहे, तो आपने ये जिक्र पहले क्यों नहीं किया?
हमारा मकसद केवल,
ये सवाल उठते हैं।
देखिए, अब मैं ये कह सकता हूं कि आपने इस विषय पर पहले इंटरव्यू क्यों नहीं लिया?
हम्म। हम्म।
यानी जब कोई प्रसंग आता है तभी बात कही जाती है। वो प्रसंग बस बात मैंने कही थी, ये बात दीगर है कि वो अंतर्राष्ट्रीय चर्चा का विषय बन गया,
हम्म। हम्म।
लेकिन हमने किसी को पीड़ा पहुंचाने के लिए नहीं, बल्कि देश की महिलाओं, आदिवासियों, दलितों, पिछड़ों को सम्मान दिलाने के लिए बात कही।
हम्म। आपको लगता है आज के दौर में मंडल वर्सेस कमंडल की राजनीति सफल होगी?
देखिए, विचारधारा की लड़ाई तो हमेशा चलती रही है।
जी।
जो लोग सैकड़ों साल से धर्म के नाम पर, वर्ण व्यवस्था के नाम पर, जाति के नाम पर कुंडली मार करके बैठे हुए हैं, वो नहीं चाहेंगे कि उसमें कोई हिस्सेदार बने।
हम्म। हम्म।
उनका स्वार्थ टकराता है, उनका अहम टकराता है, उनका वर्चस्व टकराता है, और इसीलिए आज वो पागलों जैसी भाषा का इस्तेमाल कर रहे हैं, बौखलाए हुए हैं। कोई swami prasad maurya का सिर काटने के लिए इक्यावन करोड़, तो कोई इक्यावन लाख, तो कोई इक्कीस लाख देने की बात कर रहा है, कोई पाँच लाख जीप काटने के लिए, जीप काटने के लिए कोई पाँच लाख, कोई ग्यारह लाख दे रहा है।
जीभ काटने के लिए पांच लाख रुपए अयोध्या के बाबा कह रहे हैं। हम्म।
एक जूता मारने के लिए एक लाख रुपए की देने की बात कर रहे हैं कि जितने जूते उतने लाख।
हम्म।
कोई कहता है कि हम पाँच लाख की तलवार खरीद के रखे हैं, स्वामी प्रसाद मौर्य का सर कलम करेंगे, हम इनकी हत्या करेंगे।
हम्म।
कोई कहता है मौर्य जी का मैं हाथ काट लूँगा, नाक काट लूँगा, कान काट लूँगा।
हम्म।
तो स्वाभाविक रूप से ये आतंकवादी भाषा बोलने वाले लोग का असली चेहरा आज सामने आ रहा है।
हम्म।
लोग देख रहे हैं कि जिसको हम साधु, संत, महात्मा और धर्माचार समझते थे, वो तो एक से बढ़कर के ढोंगी हैं, पाखंडी हैं, आतंकवादी हैं, कसाई हैं। ऐसे लोगों का असली चेहरा भी सामने आ गया। ये हमारे लिए सकारात्मक है।
अच्छा मौर्य जी, हिंदू मुसलमान वाली जो bjp की पिच है उस पर आप नहीं खेल सकते, क्या इसीलिए आपने पिछड़ों के लिए ये Ramcharitmanas वाली पिच तैयार की है?
देखिए, बात इसका राजनीतिक मकसद नहीं निकालना चाहिए।
हाँ,
ये बात दीगर है कि जिस दिन देश की महिलाएं, आदिवासी, दलित, पिछड़े अपने सम्मान के लिए खड़े हो जाएंगे,
लेकिन राजनीतिक व्यक्ति जब कुछ बात कहता है तो राजनीतिक मकसद कहीं ना कहीं पॉजिटिव नेगेटिव, पॉजिटिव तो कुछ तो होता ही है।
इसमें कोई दो राय नहीं। मैं आपकी इस बात का खंडन नहीं कर सकता, आप अपनी जगह सही हैं।
हम्म जी। हम्म
तो स्वाभाविक रूप से मेरा मकसद तो केवल देश की महिलाओं, आदिवासियों, दलितों, पिछड़ों के सम्मान की बात की।
जी।
अगर ये सभी अपने सम्मान के लिए खड़े हो गए तो स्वाभाविक रूप से चाहे अनचाहे समाजवादी पार्टी को उसका बड़ा फायदा तो मिलेगा मिलेगा।
अच्छा अच्छा, आप भी मौर्य, bjp में keshav prasad maurya जी भी मौर्य, आप लोग तो सब साथ रहे हैं, क्या वाकई में keshav prasad maurya को स्टूल पर बिठाया जाता था?
अब स्वाभाविक रूप से एक ऐसा मौका था जिसमें अधिकारियों की बैठक माननीय मुख्यमंत्री जी ले रहे थे, ये विलंब से पहुंचे थे, कोई कुर्सी वहां खाली नहीं थी, कोई दूसरी कुर्सी लगाने का भी कष्ट नहीं किया।
हम्म हम्म जी। हम्म हाँ।
इन्होंने देखा बगल में स्टूल पड़ा है, अपने हाथ से उठा करके स्टूल लेकर के बैठ गए।
हाँ।
तो स्वाभाविक रूप से उन्होंने अपनी, ये खुद फोटो पे आया था, जब स्टूल पर बैठे थे तो वायरल हुआ था, तो स्वाभाविक रूप से उन्होंने अपने मंत्री पद की गरिमा को खुद गिराई।
आप वहां मौजूद थे? हम्म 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 जी जी जी।
अगर कुर्सी नहीं थी तो बैठक में जाना नहीं चाहिए था, या तो बिन बुलाए गए होंगे, तो बिन बुलाए मेहमान का स्वागत होता नहीं।
हम्म
तो ऐसी परिस्थिति उन्होंने पैदा की, उनको इससे बचना चाहिए था कि अगर उनके लिए स्थान सुनिश्चित नहीं है तो वहाँ नहीं जाना चाहिए।
हम्म
और उन्होंने अपनी गरिमा गिरा करके इस बात को साबित कर दिया कि वो बहुत जल्दी में है, उनको ज़मीन पर बैठना पड़ जाए मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री राजनीतिक लाभ लेने के लिए तो कहीं भी जा सकते हैं। सम्मान और स्वाभिमान के साथ कभी समझौता नहीं करना चाहिए।
हम्म।
और swami prasad maurya की पहचान मात्र इसीलिए है कि मैं कुर्सी के पीछे नहीं भागता हूँ। सम्मान और स्वाभिमान विचार के साथ मैं कभी समझौता नहीं करता हूँ। जब भी विचारों पर टकराहट होती है, कोई भी शख्सियत क्यों न रही हो, मैं उसका विरोध किया हूँ।
अच्छा, आप तो आपके तो स्टाफ की बात रही है, पांच बार के विधायक रहे हैं, पूर्व कैबिनेट में भी रहे हैं, मंत्री रहे हैं आप, तो आपको क्या लगता है क्या वाकई में yogi aditya nath और keshav prasad maurya की आपस में मतलब नहीं बनती थी क्या?
अब उस पर मैं कोई टिप्पणी इसलिए नहीं करना चाहता कि भारतीय जनता पार्टी का अपना अंदरूनी मामला है, किसमें बनती है किसमें नहीं बनती है, उस पर मैं किसी प्रकार की कोई टिप्पणी नहीं कर सकता।
हम्म हम्म ईडी ईडी से डर तो नहीं लगता swami prasad maurya जी?
नहीं नहीं, swami prasad maurya एक बेदाग छवि के नेता हैं।
जी
छह बार मैं कैबिनेट मंत्री का शपथ लिया, तीन बार मैं नेता विरोधी दल रहा, उसमें भी कैबिनेट मंत्री का दर्जा रहा।
जी।
और पांच बार एमएलए, दो बार एमएलसी हूँ।
हम्म जी।
तो इतनी लंबी राजनीति में आज तक किसी को उंगली उठाने का मौका हमने नहीं दिया है।
हम्म।
लेकिन हाँ, इतना जरूर है, हमें डर तो नहीं लगता, लेकिन भाजपा ईडी और सीबीआई का प्रयोग करके विपक्ष को डराने की कोशिश कर रही है।
हम्म। अच्छा, आपने mayawati जी के साथ काम किया, आप योगी आदित्यनाथ जी के साथ काम कर चुके हैं, वर्तमान में अखिलेश यादव के आंखों के तारे उनके साथ आप काम कर रहे हैं। इन तीनों में आपको सबसे बढ़िया एकदम धांसू नेता नंबर वन वाला कौन लगता है मौर्य जी?
देखिए, सबकी अपनी अलग अलग मेरिट।
हम्म आइए सर। हम्म
रही बात mayawati जी
जी जी
एक बहुत अच्छी प्रशासक के रूप में अपनी एक छाप छोड़ी थी।
जी
अखिलेश जी बहुत ही सुमधुर
जी
यानी मृदुभाषी और मिलनसार नेता हैं।
हम्म
छोटे बड़े कोई भी हों, बेहिचक सबसे मिलते हैं, ये उनकी एक अलग छाप।
हम्म
रही बात योगी जी, जब मुख्यमंत्री थे, मैं उनकी सरकार में मंत्री था, यद्यपि हमारे संबंध अच्छे थे,
हम्म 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 मुख्यमंत्री अभी भी हैं।
हाँ मुख्यमंत्री अभी भी हैं, यद्यपि हमारे संबंध अच्छे थे, हमारे साथ उन्होंने कभी भी बेअंदाज होकर के कोई व्यवहार नहीं किया, तो इसका तो मैं उनका सम्मान करता हूँ।
हाँ हाँ। जी। हम्म हम्म जी। तो तीनों में से बेस्ट मुख्यमंत्री कौन?
लेकिन उन्होंने लेकिन उन्होंने बुलडोजर चला करके अपनी छवि को कहीं न कहीं अराजक मुख्यमंत्री के रूप में स्थापित की।
हाँ। हम्म हम्म आइए सर। हम्म जी हाँ। तो तीनों में से बेस्ट मुख्यमंत्री कौन? mayawati जी, अखिलेश यादव जी या योगी आदित्यनाथ जी?
अब इसका तो
swami prasad maurya जी के लिए टेन ऑन टेन कौन?
अब इसको तो मैं सर्टिफिकेट इसलिए नहीं दे सकता कि जनता सरकार बनाती है और चुनी हुई प्रतिनिधि मुख्यमंत्री बनाते हैं, तो अपने अपने लिए तो सभी अपने ज़माने में सब अच्छे रहे हैं।
हाँ। जी जी। अच्छा, mayawati जी की सबसे अच्छी बात क्या लगती है swami prasad maurya जी को?
उनका
हम्म हम्म
प्रशासनिक क्षमता,
अच्छा।
कड़क मिजाज,
हम्म
अनुशासन,
हम्म
वो उनका विशेष गुण है जिसके माध्यम से उन्होंने एक अपनी अलग पहचान बनाई।
2022 में mayawati जी डट कर नहीं लड़ी, आपको कारण क्या लगता है?
इसलिए कि
हम्म आइए सर। जी।
बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर के मिशन पर और मानवर कांशीराम के सामाजिक परिवर्तन आंदोलन पर आधारित बहुजन समाज पार्टी का गठन हुआ था।
हम्म जी हम्म
लेकिन जब तक मानवर कांशीराम जी थे, बाबा साहब के मिशन और सामाजिक परिवर्तन आंदोलन के रास्ते पर चलती रही।
जी जी जी
जैसे ही मानवर कांशीराम जी नहीं रहे,
हम्म
उनके निर्माण के बाद बहुजन समाज पार्टी को उत्तर प्रदेश की जनता ने, बहुजन समाज ने बड़े मनोयोग से बहुमत की सरकार बनाने में योगदान दिया।
हम्म हम्म जी।
लेकिन उसके बाद बाबा साहब के मिशन को भी भूल गई, मानवर कांशीराम के सामाजिक परिवर्तन आंदोलन के मुद्दे से हट गई
हम्म। अच्छा। हम्म।
और उसी दिन से
हम्म।
बहुजन समाज पार्टी का ग्राफ गिरना शुरू हुआ। बहुजन समाज पार्टी कार्यकर्ता कहीं न कहीं बहुजन समाज पार्टी से दूर हटने लगे
हम्म। हम्म।
और वैचारिक राजनीति छोड़ करके
जी।
उन्होंने स्वार्थों की राजनीति जब शुरू कर दी तो स्वाभाविक रूप से बहुजन समाज पार्टी जो कभी माननीय बहन जी को चार बार मुख्यमंत्री बनाया था, वो आज बहुजन समाज पार्टी कहाँ खड़ी है, इसके लिए जिम्मेदार खुद माननीय बहन जी हैं।
हम्म। योगी आदित्यनाथ जी की सबसे अच्छी बात क्या लगी आपको?
मेहनती हैं,
जी।
वो 24 घंटा काम करने के आदी तो हैं, लेकिन अकेला चलो, मंत्रिमंडल को गुडबुक में लेके चलने की जो एक लोकतांत्रिक सिस्टम है उसको फॉलो नहीं करते।
हम्म। जी। अच्छा। हम्म। हम्म। अच्छा, मुलायम सिंह यादव जी को bjp ने पद्म विभूषण से सम्मानित किया, लेकिन आप लोग खुश नहीं हुए, इतनी नकारात्मकता क्यों मौर्य जी?
देखिए, जो नेताजी श्री मुलायम सिंह यादव का कद था,
हम्म।
लंबी राजनीति लगभग 60 सालों की रही, कई बार मुख्यमंत्री और केंद्र में रक्षा मंत्री के रूप में जो समाज और राष्ट्र के निर्माण में उनका योगदान था,
हम्म।
उसका मूल्यांकन किए बगैर
हम्म।
पद्म विभूषण दिया गया। नेताजी ने कभी पद्म विभूषण की चाहत तो रखी नहीं थी।
जी। लेकिन bjp ने सम्मान दिया।
अगर मोदी सरकार, अगर केंद्र की सरकार उनको सम्मान देना ही चाहिए था तो उनके व्यक्तित्व के अनुरूप देना चाहिए।
हम्म। जी। हम्म।
अब किसी एक विशाल व्यक्तित्व के नेता को, विशाल व्यक्तित्व के धनी बड़े नेता को एक छोटा सा सम्मान दे करके उसकी हैसियत को गिराने और उसके महत्व को कम करके आंकने का अधिकार किसी को नहीं है।
हम्म। अच्छा, गृह मंत्री का खुद आना, प्रधानमंत्री का रैली से संबोधन करना और ये तमाम चीजें आपको लगता है कि उन्होंने, bjp ने पूर्णतया सम्मान नहीं दिया जितना देना चाहिए था?
देखिए, अंत्येष्टि में, अंतिम दर्शन में तो सभी आते हैं, वो राज, उसमें राजनीति नहीं होती, ये सामाजिक संस्कार होते हैं, धार्मिक संस्कार होते हैं।
जी। ये ठीक बात है।
ऐसे अवसरों पर
जी।
अपने चाहने वाले भी, विरोध करने वाले भी
हम्म। हम्म।
अंतिम विदाई देने के लिए सब इकट्ठे होते हैं। उसको राजनीति के चश्मे से नहीं जोड़ा जाना चाहिए और उसको अन्यथा चर्चा का विषय भी नहीं बनाना चाहिए।
हम्म। अच्छा, आप अपने आप को नेवला क्यों कहते हैं मौर्य जी? अच्छे भले तो है, इतने स्मार्ट लगते हैं, डैशिंग एकदम हीरो टाइप, तो नेवला क्यों कहते हैं आप अपने आप?
नहीं, नेवला तो भाई जब अगर नागनाथ और सांपनाथ को मारना होगा तो नेवला का रूप तो धारण करना पड़ेगा।
हम्म। हम्म। तो नागनाथ सापनाथ तो bjp, कांग्रेस और सपा को बोलती थी।
इसलिए अब जब किसको क्या बोलती थी, लेकिन इसमें तो आरएसएस और bjp ही नागनाथ और सांपनाथ है, जो इस देश के schedule caste, schedule tribes, backward class यानी दलित, आदिवासी और पिछड़ों के आरक्षण को अजगर की तरह निगल रही है, तो स्वाभाविक रूप से इनका चरित्र संविधान विरोधी भी है, दलित विरोधी भी है।
हाँ। हम्म। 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 हम्म।
और इसीलिए अगर इस देश के दलितों, आदिवासियों, पिछड़ों के सम्मान, स्वाभिमान को आगे बढ़ाना है, उनको अधिकार दिलाना है, तो स्वाभाविक रूप से आरएसएस और भाजपा को पटरी देनी पड़ेगी।
अच्छा, 2022 में आप लोग bjp को नहीं हरा पाए थे, क्या लगता है 2024 में नाप सांपनाथ और नागनाथ को जो नेवला है वो डरा कर भगा देगा कि नहीं?
स्वाभाविक रूप से देखिए, ये लड़ाई तो जारी रहेगी।
हम्म।
हाँ, इतना मैं जरूर कहता हूँ, ठीक है, पिछली बार कहीं चूक हो गई थी, वो हमारी रणनीति की चूक थी, उसको हमारी पार्टी की कुछ रण, रण, राजनीतिक जो रणनीति की चू, चूक रही है, उसके नाते वो जिंदा हो गए।
हम्म। जी। हम्म। आई सर, हाँ। हम्म। हम्म। क्या चूक समझते हैं सर आप?
बहरहाल उसको इसमें मैं आ, कहना नहीं चाहता, वो जो भी चूक थी उसको हम दूर करके 2024 में अवश्य पटरी देने में कामयाब होंगे और 2024 लोकसभा का चुनाव भाजपा की विदाई का चुनाव होगा।
हम्म। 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 अच्छा, उस चूक को ठीक करने के लिए ही कहीं मंडल वर्सेस कमंडल की राजनीति आ, हमें दिखने वाली है क्या 2024 में और तेज रूप से?
बहरहाल अब कुल मिलाकर के ये जो बात आज उठी है, देश की महिलाएं यानी देश की आधी आबादी
हम्म। जी। जी। हाँ।
और साथ ही साथ schedule caste, schedule tribes और बैकवर्ड कास्ट जोड़िए तो पचासी फीसदी, यानी कुल सत्तानवे फीसदी
हम्म। हम्म। जी।
हिंदू समाज के सम्मान की बात मैं कर रहा हूं।
हम्म।
तो धर्म के ठेकेदारों को तो खुश होना चाहिए कि जो कमियां हैं उसको दूर करके धर्म को और मजबूत बनाया जाए, लेकिन ये स्वयं अपने धर्म के दुश्मन बन गए हैं।
हम्म।
तीन फीसदी लोगों की भावनाएं ज़्यादा महत्व रखती हैं, सत्तानवे फीसदी लोगों की भावनाएं जो आहत होती हैं, इन धर्माचार्यों को सत्तानवे फीसदी हिंदुओं की भावनाओं का ख्याल नहीं है।
हम्म। हम्म।
इसीलिए वो अपने तीन फीसदी लोग अपने ईगो के लिए
हम्म। हम्म।
तरह तरह के आतंकवादी भाषा का प्रयोग कर रहे हैं।
हम्म। अच्छा, बाकी पार्टी के लोग आपसे इतना क्यों चिढ़ते हैं? ओपी राजभर आपको दगा हुआ कारतूस कहते हैं।
अब वो हमारे छोटे भाई हैं, कुछ भी हमें कहें, मैं उनको उनकी बात को अन्यथा नहीं लेता हूँ।
हम्म। हम्म।
राजनीति में विदूषक भी होते हैं, जोकर भी होते हैं, तो ऐसे चरित्र भी कुछ होने चाहिए।
हम्म। हम्म। अच्छा, आपकी निजी जिंदगी के बारे में लोग जानना चाहते हैं स्वामी प्रसाद मौर्य जी, आपका बचपन कैसा रहा, कितना संघर्ष रहा, आपकी शिक्षा, इसे बताइए ना कुछ अपने बारे में।
देखिए, कुल मिलाकर के चूँकि मैं निहायत गांव के एक गरीब किसान घर में पैदा हुआ। यहाँ तक कि शुरुआती दौर में एक किसान के घर में जितने भी कार्य होते हैं वो सब भी मैं स्वयं किया हूँ।
हम्म, आइए। जी। हम्म, हम्म। जी।
कभी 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 पुरवाही भी करता था, हल हल से जुताई भी करता था, जानवरों को चारा पानी भी पिलाता था, देता था, और साथ ही साथ अपने पिताजी के साथ कभी-कभी काम बटाने के लिए खेतों में यथा आवश्यक
जैसे निकाई गुड़ाई, हाँ। हाँ। हम्म। हम्म, हम्म।
सारे कार्य मैं करता था।
जी।
हाँ, इतना ज़रूर है कि मेरे माता-पिता कभी भी काम के लिए मुझ पर दबाव नहीं बनाते थे।
जी। हम्म।
मैं स्वप्रेरित होकर के उनको सहयोग के लिए काम करता था। मेरे माता-पिता और भाइयों की चाहत थी कि मैं पढ़ूं लिखूं।
हम्म। जी।
इसी नियत से इलाहाबाद विश्वविद्यालय में मेरा प्रवेश कराया गया।
जी।
एमए ज्योग्राफी से किया, उसके बाद फिर लॉ में एडमिशन लिया,
अच्छा। हम्म। हाँ, तभी तो कानून की सारी धाराएं जबान पर रटी हैं। वही हम कहे इतना पक्की धाराएं सब जबान पे तड़ा तड़ तड़ा तड़। मौर्य जी कमाल हैं, कानून भी पढ़े हैं। वाह।
लॉ की पढ़ाई भी किया और हाई कोर्ट में नब्बे तक वकालत भी किया।
ओ हो हो, अच्छा।
लेकिन राजनीतिक
ई राजबा, ई राजबा।
तो राजनीतिक गतिविधियों में बहुत व्यस्त हो जाने के बाद हाई कोर्ट की वकालत मुझने मैंने छोड़ी, क्योंकि मैं इलाहाबाद विश्वविद्यालय उन्नीस सौ अस्सी में छोड़ा।
हाँ। जी। जी। अच्छा।
छात्र राजनीति से अपनी राजनीति की शुरुआत की।
हम्म।
विश्वविद्यालय छोड़ते ही सामाजिक राजनीतिक मंचों पर मैं सक्रिय हो गया।
हम्म, हम्म।
मेरी सक्रियता को देख करके तत्कालीन लोकदल के प्रदेश अध्यक्ष ने मुझको युवा लोकदल का प्रदेश महासचिव बनाया।
हम्म। जी। हम्म।
युवा यहाँ तक कि मुलायम सिंह जब प्रदेश अध्यक्ष बने तो उनके साथ भी प्रदेश महामंत्री के रूप में काम करने का अवसर मिला।
हाँ, हाँ। अच्छा।
नवासी में प्रदेश का लोकदल का मैं मुख्य महासचिव रहा।
हम्म।
उसके बाद बीपी मंडल की सिफारिशें जब तत्कालीन प्रधानमंत्री बीपी सिंह ने लागू किया और उसके बाद मंडल और कमंडल का आंदोलन बहुत उग्र हुआ तो मैं आरक्षण समर्थन के मैदान में भी कूदा।
हम्म, हम्म। जी, जी। हम्म।
उसके बाद जनता दल बीपी सिंह के नेतृत्व में जनता लोकदल का विलय मैंने जनता दल में कराया और फिर जनता दल में प्रदेश महासचिव बना।
जी। हम्म। हम्म।
फिर दो जनवरी छियानवे को बहुजन समाज पार्टी में सम्मिलित हुआ और उसके बाद लगातार बीस साल तक मैं बहुजन समाज पार्टी की राजनीति किया।
हाँ। अच्छा नेताजी सुनिए सुनिए एक चीज, आपके समय में माहौल अलग था, आज के समय में नेताओं के जो छर्रे तमंचे होते हैं ना, वो सब अपना राजनीतिक करियर, पॉलिटिक्स करियर ढूंढ लेते हैं, निकाल लेते हैं। बढ़िया क्या करना है जी भैया, चचा विधायक है हमारे। लेकिन आपके समय में राजनीति का वो क्रेज नहीं था मौर्य जी, तो आपने नेता बनना क्यों सोचा?
हाँ, क्रेज नहीं था स्वाभाविक रूप से।
उस समय तो बड़ा मुश्किल रहा होगा।
देखिए, मकसद मेरा एमएलए या मंत्री बनने का नहीं था।
जी।
मैं सामाजिक राजनीतिक कार्यों में सक्रिय इसलिए हुआ कि गरीबों पर जुल्म जाति अत्याचार होते थे।
हम्म। हम्म।
अब आपको एक हवाला बताता हूँ।
हाँ हाँ।
वर्ष था लगभग उन्नीस सौ चौरासी का।
हम्म हम्म।
मेरे गांव में होलिका बड़े पैमाने पर लगती थी।
अच्छा।
जिस दिन होलिका लगनी थी, यानी होलिका की अंतिम रात में गांव में छत्तीस पेड़ काटे गए।
हम्म हम्म। हम्म।
और वो छत्तीसों पेड़ जो काटे गए, किसी बनिया का काटा गया, किसी तेली का काटा गया, किसी तमोली का काटा गया, किसी भुंजवा का काटा गया, किसी चमार काटा गया, किसी पासी काटा गया, किसी यादव काटा गया, किसी मौर्य काटा गया, किसी गडरिया काटा गया, यानी सभी दलितों और पिछड़ों के पेड़ काटे गए।
हम्म। हम्म। हम्म।
उसमें लोग, उसमें मैं चूंकि ला कर चुका था, लोग हमसे संपर्क किए, मैंने उस पर प्रशासनिक कार्रवाई के लिए लिखा, उस पर कार्रवाई हुई।
जी। हम्म।
नतीजा हुआ कि जो पेड़ काटने का नेतृत्व कर रहे थे उनके खिलाफ पुलिसिया कार्रवाई भी हुई।
जी। हम्म।
और साथ ही साथ चूंकि गांव के लड़के थे तो उनको जेल न जाना पड़े, इसलिए भी मैंने पुलिस पर इस प्रकार का भी दबाव बनाया कि उनको डरा धमका छोड़ दिया जाए।
अच्छा।
और उसके बाद दस साल तक लगातार उसी उसी समय से उस पेड़ काटना क्या डाल काटना बंद हो गया।
हम्म।
आज तक अपने हाथ से जो कंडे लेके जाते हैं वही होली जलती है। मजाल है कि कोई किसी के पेड़ का एक डाल नहीं काट सकता। ये उस समय का मैंने शुरू किया था। दस साल तक लगातार एक दर्जन पुलिस वहाँ आर्म गार्ड आती थी, गांव में रहती थी और थ्रेटनिंग देती थी कि अगर कोई एक भी पेड़ काटेगा तो उसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई हुई।
हम्म।
नतीजा अब सामान्य माहौल में सामान्य रूप से सौहार्दपूर्ण तरीके से वो त्यौहार मनाया जाता है।
होली मनाई जाती है।
इसी प्रकार से
हाँ।
कभी-कभी जहाँ भी संघर्ष की जरूरत पड़ती थी
हम्म।
मैं मैदान में कूद जाता था।
अच्छा, कभी ऐसा हुआ है जैसे कॉलेज के दिनों में नेताजी कभी कोई दोस्तों ने कहा हो कि अरे भाई आज यहाँ आ जाओ और आज जो है बस वाले ने हमको जो है बैठने नहीं दिया, हमको उतार दिया, तो सारे अपना ताम झाम लेकर के पहुंच गए हो और पता है अब स्वामी प्रसाद मौर्य आ गए, अब तो कोई नहीं बचने वाला, सबकी जो है पतली गली से सब निकल लेंगे, सबकी हवा टाइट कर देंगे मौर्य जी, ऐसा हुआ है कभी?
देखिए, कुल मिलाकर के कुल मिलाकर के मैं कभी भी
हाँ। हम्म।
उद्दंडता को बढ़ावा देने के पक्ष में नहीं था।
भौकाल नहीं रहा, भौकाल तो रहा होगा।
मैं हमेशा जो भी काम करता था कानूनी तौर पे करता था और हमें कई मौक़ों पर बड़ी कामयाबियाँ भी मिली।
हाँ। हम्म। अच्छा। जी।
एक प्रकरण मैं इलाहाबाद का बताऊंगा जिसमें वहाँ मशहूर अमरूद की बागें हैं
अच्छा। हम्म हम्म। लाल अमरूद।
इलाहाबाद, हाँ, उसको उन बागों को विकास प्राधिकरण ने एक्वायर किया।
हाँ। अच्छा।
किसान हाई कोर्ट से मुकदमा हार गया।
जी।
सर्वोच्च न्यायालय गया, सर्वोच्च न्यायालय से भी किसानों की अपील खारिज हो गई।
चलते चल। हम्म। जी।
उसके बाद वो प्रकरण मेरे पास आया।
जी।
संघर्षों से उस पूरी बाग को ही नहीं बचाया, बल्कि जिले की साठ अमरूद की बागें इकट्ठा ग्रीन बेल्ट डिक्लेयर कराया। माननीय उच्च न्यायालय, सर्वोच्च न्यायालय से किसान हारने के बावजूद भी संघर्ष के बलबूते पर उनकी अमरूद की बाग मैंने वापस कराई।
क्या बात है, ये सब बातें आपके बारे में लोग नहीं जानते। आपको तो अपने बारे में किताब विताब लिखनी चाहिए मौर्य जी, काहे नहीं कोशिश करते?
हाँ, इतना ज़रूर है कि चूँकि मैं 24 घंटा जनता के बीच में ही रहता हूँ, इसलिए लिखने की फुर्सत तो नहीं मिलती।
हाँ। हम्म। जी। अच्छा।
कुछ साथियों ने लिखा है और कुछ लिख भी रहे हैं, लेकिन स्वतः आपने जो कहा, कई और लोगों ने मुझे सुझाव दिया कि आपको एक बायोग्राफी लिखनी चाहिए, क्योंकि शुरुआती दौर में उसमें मीडिया भी नहीं था, सोशल मीडिया भी नहीं था, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया भी नहीं था।
हाँ। हम्म। आपका आपका भौकाल एकदम अलग है मौर्य जी, एकदम सही बता रहे हैं।
नहीं, अब तो देखिए, चूंकि कुल मिलाकर के मैं जनता के हितों की लड़ाई सदैव लड़ता रहा हूँ, आज भी वही करता हूँ, और इसीलिए जनता के हितों पर जब भी कुठाराघात हुआ है, मैंने अपने मंत्री पद को ऐसे निकाला है, छोड़ा है, जैसे दूध की मक्खी बाहर निकाली जाती है।
हम्म। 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 अच्छा, महिलाओं के सम्मान के लिए अपनी इतनी बड़ी लड़ाई लड़ ली, इतना दुश्मनी मोल ले ली, लोग जीभ काटने के लिए, गर्दन काटने के लिए पाँच पाँच लाख करोड़ करोड़ रुपए न्यौछावर करने को तैयार हो गए। तो महिलाओं से ही पूछ, महिलाओं के बारे में बात ले, जान लेते हैं कि bjp में स्वामी प्रसाद मौर्य जी की फेवरेट महिला नेता कौन है, जिनकी राजनीति से आप सहमत हैं?
देखिए, bjp में तो कोई महिला ऐसा नेता ऐसा थी नहीं।
हम्म।
पहले सुषमा स्वराज का एक नाम था, लेकिन उनके बाद उस गरिमा और उस ऊंचाई का कोई नेता आज bjp में नहीं।
जी। अच्छा, आपकी फेवरेट हीरोइन कौन बा?
अब यद्यपि मैं पिक्चर तो बहुत कम देखता हूँ,
हाँ। अरे बचपन में कभी तो देखते होंगे।
देखते रहे हैं, लेकिन उस समय तो मैं धर्मेंद्र जी की और अमिताभ बच्चन की, हेमा मालिनी की, ये सब पिक्चर देखा करता थे, लेकिन वर्तमान में पिक्चर तो देखने का मौका ही नहीं लगता।
हम्म। हम्म। हाँ हाँ हाँ। जी जी हाँ। हाँ। आपको अगर सपा का राष्ट्रीय अध्यक्ष बना दिया जाए मौर्य जी, तो आप एक बदलाव क्या करेंगे पार्टी में?
पहली बात तो ये कि मैं राजनीति में महत्वाकांक्षा नहीं पालता।
अच्छा।
हाँ, इतना ज़रूर है कि जो भी जिम्मेदारी मुझको मिलती है
हम्म।
उस कसौटी पर शत प्रतिशत खरा उतरने का प्रयास मैं अवश्य करता हूँ।
हम्म।
अभी जो हूँ उस जिम्मेदारी का निर्वहन कर रहा हूँ।
अच्छा, अभी की बात बताएं, अगर अभी अभी आपको फोन आ जाए दिल्ली से कि स्वामी प्रसाद मौर्य जी आपको उत्तर प्रदेश का मुख्यमंत्री बनाया जा रहा है जी, तो क्या सपा छोड़कर bjp से मुख्यमंत्री बनेंगे यूपी के?
जहाँ पर इस देश के अनुसूचित जाति, जनजाति और पिछड़े वर्गों का हित, सम्मान, स्वाभिमान, आरक्षण का अधिकार सुरक्षित नहीं है, वहाँ स्वामी प्रसाद मौर्य एक मिनट के लिए भी मुख्यमंत्री बनना तो दूर, जाना स्वप्न भी नहीं सोच सकते हैं।
अच्छा, अब शुरू होता है हमारे कार्यक्रम का सबसे इम्पोर्टेंट सेगमेंट, सबसे शानदार, सबसे धांसू, सबसे बढ़िया सेगमेंट, जिसके लिए जनता कुर्सी की पेटी बांधकर तैयार रहती है, जिसका नाम है उल्टा पुल्टा राउंड। मैं कुछ नाम लूंगी मौर्या जी, आपको एक एक लाइन में जवाब देना है, फटाफट फटाफट, ठीक है? तो शुरू करते हैं। कुर्सी की पेटी बांध लिए नेताजी?
ओके।
चलिए शुरू करते हैं। तो भाई bjp,
वादा खिलाफी करने वाली पार्टी और संविधान सम, सम, संविधान का कसम खा करके संविधान के अनुसूची का उल्लंघन,
स्वामी प्रसाद मौर्य, फटाफट फटाफट देना है। swami prasad maurya,
गरीबों के लिए सदैव संघर्ष करने वाले,
pragya mishra,
एक अच्छी पत्रकार जिसके टैलेंट की लोग दुहाई देते हैं,
बहुत बहुत शुक्रिया। योगी आदित्यनाथ,
स्पिरिट, टीम, टीम स्पिरिट की भावना का भाव,
शब्द नहीं मिल रहे। हाँ, mayawati जी,
कुशल प्रशासक,
bsp,
खत्म होने के कगार पर।
मुलायम सिंह यादव,
कोटशा नमन करता हूं, आज हमारे बीच में नहीं।
संघमित्रा मौर्य जी,
बदायूं की सांसद,
ओपी राजभर जी,
ढोल के नेता,
विधानसभा।
विधानसभा शानदार चली,
अच्छा, 2024
भाजपा की विदाई,
अखिलेश यादव,
एक राष्ट्रीय नेता के रूप में अपनी अलग पहचान बनाने में कामयाब, नए नेतृत्व की आवश्यकता,
उत्तर प्रदेश, मोदी,
2024 में विदाई,
keshav prasad maurya।
उपेक्षित डिप्टी सीएम।
नेता लोग राजनीति में आने के बाद झूठ बोलना, मुकरना, ये सब क्यों करते हैं? मतलब मैं इसलिए पूछ रही हूँ क्योंकि इस फील्ड में अक्सर ऐसा होता है कि कहते हैं कि मजबूरियां होती हैं, कभी-कभी कहते हैं कि नेताओं की फितरत हो जाती है, ऐसा काहे है?
नहीं देखिए, गांव में कहावत कि सब एक जैसे नहीं होते,
हम्म
तो कुछ लोगों का फितरत उनका चरित्र होता है,
जी,
पैदाइशी फितरती पैदा होते हैं कुछ लोग,
हम्म हम्म
और कुछ लोग पैदाइशी ईमानदार होते हैं।
हम्म
तो ये वर्क कल्चर है, वर्क कल्चर को बदला नहीं जा सकता। जिसके करेक्टर में शरारत है, बदमाशी है, झूठ बोलना है, वो करेगा।
हम्म हम्म अच्छा,
और जिसको काम, जिसका काम है कि आदर्श राजनीति करना, लोगों की सेवा करना, सेवा भाव से लोगों के बीच में रहना, मिलना जुलना, 24 घंटा उनके सुख दुख में हिस्सेदार बनना, तो स्वाभाविक रूप से ऐसे भी लोग हैं।
हम्म चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया। अच्छा, चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया। आज हमारे साथ 5 बार के विधायक, वर्तमान समाजवादी पार्टी से महासचिव, पूर्व मंत्री और उत्तर प्रदेश के एक बहुत ही जानदार नेता। और दूसरी बात कि अभी जो सबसे ज़्यादा फेमस हो गए हैं, तुलसीदास से भी ज़्यादा फेमस हो गए हैं, स्वामी प्रसाद मौर्य जी से बात हो रही थी और इनकी जो भी बातें थी, इनके दिल की बातें हमने बहुत कुछ निकलवाने की कोशिश करी है। आशा करते हैं आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करे बिना मत जाइएगा, वरना मैं नाराज़ हो जाऊंगी। नमस्कार, जय हिंद।